हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी विषयों का प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा जो परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो आज का जो प्रैक्टिस सेट है वह teaching Aptitude का प्रैक्टिस सेट है, जो टी CTET एवं UPTET तथा और भी अलग स्टेट के टेट में आते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक अच्छी पाठ्य योजना में सबसे अधिक समय दिया जाना चाहिए, तो कहाँ पर दिया जाना चाहिए? भूमिका को, छात्रों की शंकाओं के निवारण को, या फिर विषय के प्रस्तुतिकरण को, या फिर गृह कार्य को। तो एक अच्छी पाठ्य योजना में सबसे अधिक समय विषय के प्रस्तुतिकरण को दिया जाना चाहिए, इसलिए ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भूगोल का पाठ पढ़ाते समय शिक्षक तुलना विधि का सहारा ले सकता है। इस प्रणाली से छात्रों में क्या होगा? निरीक्षण के गुण का विकास होगा, सोचने के गुण का विकास होगा, परीक्षण के गुण का विकास होगा, या यह सभी। तो भूगोल का पाठ पढ़ाते समय शिक्षक तुलना विधि का सहारा ले सकता है। इससे क्या होगा? इससे जो है निरीक्षण के गुण का विकास होगा और सोचने का गुण तथा परीक्षण के गुण का विकास होगा, इसलिए ऑप्शन डी जो है यह सभी आपका सही हो जाएगा। अगला है, प्रत्येक छात्र की शिक्षा का सर्वोत्तम भाग वही है जो उसने स्वयं प्राप्त किया है। यह कथन किसका है? वाल्टर स्कॉट का, रूसो का, डब्ल्यू एम रायबन का, या इनमें से कोई नहीं। तो प्रत्येक छात्र की शिक्षा का सर्वोत्तम भाग वही है जो उसने स्वयं प्राप्त किया है। यह कथन जो है वाल्टर स्कॉट का है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। लॉर्ड मैकाले ने शिक्षा संबंधी अपनी सिफारिश कब की थी? 1882 में, 1835 में, 1885 में या फिर 1909 में। तो लॉर्ड मैकाले ने शिक्षा संबंधी अपनी सिफारिश 1835 ईस्वी में की थी, इसलिए ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किंडरगार्टन शिक्षा प्रणाली में शिक्षक का स्थान। तो जो किंडरगार्टन प्रणाली है उसमें शिक्षक का स्थान कौन सा है? कुम्हार जैसा होता है, रेफरी जैसा होता है, दीपक जैसा होता है, या फिर माली जैसा होता है। तो किंडरगार्टन शिक्षा प्रणाली में शिक्षक का स्थान जो है वह माली जैसा होता है, क्योंकि किंडरगार्टन में छोटे बच्चे रहते हैं तो उन्हें बहुत ही देखभाल की आवश्यकता पड़ती है, तो इसलिए यहाँ पर इनको माली जैसा माना गया। नेक्स्ट है, शिक्षा में खेल विधि का जन्मदाता किसे माना जाता है?
कार्डवेल कुक को, जॉन डीवी को, फ्रोबेल को या फिर मैडम मॉन्टेसरी को। तो शिक्षा में खेल विधि के जन्मदाता जो है कौन है? वह फ्रोबेल महोदय हैं। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी ने बेसिक शिक्षा की धारणा का प्रयोग सबसे पहले कहाँ किया था? ऑप्शन है शांति निकेतन में, टालस्टॉय फार्म में, नोआखाली में या फिर सेवाग्राम में। तो महात्मा गांधी ने बेसिक शिक्षा की धारणा का प्रयोग सबसे पहले टालस्टॉय फार्म में किया था, इसलिए ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, निदर्शनों का प्रयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि छात्र अमूर्त विचार की भली भांति समझ लें, छात्रों का ध्यान अन्यत्र ना जाए, पाठ्य विषय में छात्रों की रुचि बनी रहे। तो इसमें क्या हो जाएगा आपका, यह सभी आंसर सही हो जाएंगे। अगला है, हर्बर्ट की पांच चरण वाली प्रणाली का एक दोष है। छात्रों को निष्क्रिय बनाया तथा कक्षा वातावरण को लोकतंत्र की ओर ले जाना, यह हर्बर्ट की पांच चरण प्रणाली का एक दोष है, इसलिए ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला है, कक्षा शिक्षण में हर्बर्ट ने पांच चरणों का सुझाव दिया। उद्देश्य कथन चरण है, प्रस्तावना से पहले आता है, प्रस्तावना और प्रस्तुतिकरण के बीच में आता है, प्रस्तावना और प्रस्तुतिकरण के बाद आता है तथा सॉरी नेक्स्ट है सामान्यीकरण के बाद आता है। तो जो हर्बर्ट ने पांच चरणों का सुझाव दिया उसमें उद्देश्य कथन कब आता है? तो उद्देश्य कथन प्रस्तावना और प्रस्तुतिकरण के बीच में आता है, इसलिए ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। मॉडल चित्रों से उत्तम निदर्शन होते हैं क्योंकि उनमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों दिखाई पड़ते हैं। ये कल्पना शक्ति का विकास करते हैं, इनमें ज्ञान का विस्तार होता है या फिर इनसे शिक्षण का काम सरल हो जाता है। तो मॉडल चित्रों से उत्तम निदर्शन होते हैं क्योंकि उनमें लंबाई, चौड़ाई और तीनों दिखाई पड़ते हैं, इसलिए यह सही होता है, यानी उत्तम होते हैं, इसलिए ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट कार्य का उद्देश्य छात्रों में तथ्यों को व्यवहार में लाने की क्षमता पैदा करना है। बी है समस्या समाधान में प्रवीणता प्रदान करना है। सी है खोज की इच्छा जागृत करना है। डी है सृजनात्मक योग्यताओं को प्रोत्साहित करना है। तो प्रोजेक्ट कार्य का उद्देश्य छात्रों में सृजनात्मक योग्यताओं को प्रोत्साहित करना है। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों में से कौन सा प्रश्न समस्या प्रधान है?
तो ऑप्शन देख लेते हैं। यदि पृथ्वी पर सारी वनस्पति नष्ट हो जाए तो क्या होगा? औरंगजेब की मराठा नीति के क्या परिणाम निकले? सूती कपड़े किस वस्तु से बनते हैं? गुजरात में खाद्यान्नों की मुख्य फसल कौन सी है? तो ये तो क्वेश्चन वाचक हो जाएंगे। इसमें जो समस्या रूपी जो है प्रधान है, कौन सा प्रश्न है? यदि पृथ्वी पर सारी वनस्पति नष्ट हो जाए तो क्या होगा? मतलब इसमें यह समस्या उत्पन्न कर रहा है, यानी अगर नष्ट हो जाती है तो क्या होगा, कौन सी समस्या आ जाएगी, इसलिए ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस विद्वान का कहना है कि खेल बालक की जन्मजात स्वाभाविक प्रवृत्ति है? स्टर्न महोदय, मैकडूगल, नन या फिर वेलवटाइन। तो खेल बालक की जन्मजात स्वाभाविक प्रवृत्ति है, यह कथन मैकडूगल महोदय का है, इसलिए ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आवृत्ति के सिद्धांत का उद्देश्य है अर्जित ज्ञान को स्थायी बनाने के लिए उसे दोहराना, पाठ्य विषय को सरल बनाना, गृह कार्य को सरल बनाना या फिर कंठस्थ करना। तो आवृत्ति के सिद्धांत का उद्देश्य है अर्जित ज्ञान को स्थायी बनाने के लिए उसे दोहराना। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। छात्रों को पहले कोई सामान्य नियम बताकर उसके बाद उस नियम के उदाहरण देकर नियम की पुष्टि करने की विधि को क्या कहेंगे? निगमन विधि कहते हैं, संश्लेषण से विश्लेषण की विधि कहते हैं, या फिर अनुभव से तर्क की विधि कहते हैं, या आगमन विधि कहते हैं। तो छात्रों को पहले कोई सामान्य नियम बताकर उसके बाद उस नियम के उदाहरण देकर नियम की पुष्टि करने की विधि को हम निगमन विधि कहते हैं, इसलिए ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रश्नों से छात्रों की मानसिक क्रिया जागृत होनी चाहिए, यह उक्ति किस विद्वान की है? रायबर्न की, पिनसेंट की, रेमांट की या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्नों से छात्रों की मानसिक क्रिया जागृत होनी चाहिए, यह उक्ति जो है रेमांट महोदय विद्वान की है, इसलिए ऑप्शन सी जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसी पाठ को पढ़ाने में शिक्षक को सबसे अधिक प्रश्न किस चरण में पूछने चाहिए? प्रस्तावना चरण में, पुनरावृत्ति चरण में, विकास चरण में या इनमें से कोई नहीं। तो जो सबसे अधिक प्रश्न पूछना है वह जो है विकास चरण में पूछना है, जो कि ऑप्शन सी में दिया हो, यही आपका सही हो जाएगा। प्रश्न प्रस्तावना में आपको क्वेश्चन कितने करने हैं? तो इसमें लगभग दो से तीन क्वेश्चन करने रहते हैं, जो कि शुरू में ही करने रहते हैं। नेक्स्ट है, छात्रों को तात्कालिक प्रेरणाएं प्राप्त हो सकती हैं। छात्रों को डांटने फटकारने से, छात्रों को महापुरुषों के जीवन से उदाहरण देने से, छात्रों को पुरस्कृत करने से या फिर छात्रों को व्याख्यान देने से। तो छात्रों को तात्कालिक प्रेरणाएं प्राप्त हो सकती हैं छात्रों को पुरस्कृत करने से। ऑप्शन सी जो है सही आंसर हो जाएगा। आपके अनुसार कक्षा में वातावरण कैसा होना चाहिए? छात्र एवं अध्यापक दोनों का बराबर योगदान, सख्त, अंतर्मुखी व संयमित, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपके अनुसार जो है कैसा होना चाहिए? सख्त होना चाहिए, जो कि CTET मानता है, वही हम आपको आंसर में बताएंगे। तो CTET मानता है सख्त होना चाहिए। नेक्स्ट है, विद्यालय में पर्यावरण शिक्षा दी जा सकती है। कैसे दी जा सकती है? स्वयं अपनाकर, भाषण द्वारा, लेखों द्वारा, खेलकूद द्वारा। तो जो पर्यावरण शिक्षा है वह भाषण के द्वारा दी जा सकती है, लेकिन ऐसा समझा नहीं जा सकता। लेखों द्वारा भी नहीं होगा, खेलकूद द्वारा भी नहीं होगा, तो यह तीनों आंसर कट जाएंगे। लेकिन पर्यावरण को स्वयं अपना करके अच्छे से शिक्षा दी जा सकती है, इसलिए ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। निष्क्रिय प्रतिरक्षा को प्राप्त किया जा सकता है निवेशित करके, एंटीबॉडीज, टीका, प्रतिजैविक या फिर एंटीजन। तो निष्क्रिय प्रतिरक्षा को प्राप्त किया जा सकता है एंटीबॉडीज निवेश निवेशित करके, इसलिए ऑप्शन ए जो है सही हो जाएगा। प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए? पढ़ाने की उत्सुकता, धैर्य और दृढ़ता, शिक्षण पद्धतियों और विषयों के ज्ञान में दक्षता, अति मानक भाषा में पढ़ाने में दक्षता। तो प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से धैर्य और दृढ़ता सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए, इसलिए ऑप्शन बी जो है सही हो जाएगा। अगला है, सीखना समृद्धि हो सकता है यदि वास्तविक दुनिया से उदाहरणों को कक्षा में लाया जाए जिसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करे और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाए।
नेक्स्ट है, कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षण सामग्री का प्रयोग किया जाए। शिक्षक विभिन्न प्रकार के व्याख्यान और स्पष्टीकरण का प्रयोग करें। कक्षा में आवधिक परीक्षाओं पर अपेक्षित ध्यान दिया जाए। तो सीखना समृद्धि हो सकता है यदि वास्तविक दुनिया से उदाहरणों को कक्षा में लाया जाए, जिसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करे और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाए। इसलिए ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। निम्न में से कौन से कथन को सीखने की प्रक्रिया की विशेषता नहीं मानी, माननी चाहिए? शैक्षिक संस्थान की एक, शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र संस्थान है जहां अधिगम प्राप्त होता है। सीखना एक व्यापक, व्यापक प्रक्रिया है। सीखना लक्ष्योन्मुखी होता है। अन्य अधिगम भी सीखने की प्रक्रिया है। तो सीखने की प्रिया, प्रक्रिया की विशेषता नहीं माननी चाहिए। शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र स्थान है जहां अधिगम प्राप्त होता है, ऐसा नहीं मानना चाहिए, क्योंकि जो शिक्षा है वह हम कहीं से भी सीख सकते हैं, उसके लिए कोई शैक्षिक संस्थान की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट है, किसको एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेतक माना जाता है? तो किसको माना जाता है? ऑप्शन है कक्षा में अधिकतम उपस्थिति को, कक्षा में एकदम खामोशी को, विद्यार्थी द्वारा प्रश्न पूछना या फिर शिक्षक द्वारा दिया गया उपचारात्मक कार्य। तो किसको अभिप्रेरित शिक्षण का संकेतक माना जाएगा? विद्यार्थी द्वारा प्रश्न पूछना। ऑप्शन सी जो है सही हो जाएगा। कृतिका अक्षर, कृतिका अक्सर घर में ज़्यादा बात नहीं करती, लेकिन विद्यालय में वह काफ़ी बात करती है। यह दर्शाता है कि विद्यालय हर समय बच्चों को खूब बात करने का अवसर देता है। शिक्षकों की यह मांग है कि बच्चे विद्यालय में खूब बात करें। कृतिका को अपना घर बिल्कुल पसंद नहीं है, उसके विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह इस उसके विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है। ऑप्शन जो है डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक शिक्षक को अपने विद्यालय की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य के संबद्ध है? मीडिया मनोविज्ञान, सामाजिक दर्शन, शिक्षा समाजशास्त्र या फिर शिक्षा मनोविज्ञान। तो इस उद्देश्य के संबद्ध है शिक्षा मनोविज्ञान। ऑप्शन डी जो है सही हो जाएगा। सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा शिक्षार्थियों की स्मरण शक्ति को पैना बनाती है, शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है, शिक्षार्थियों को एक दिशा में सोचने के लिए योग्य बनाती है या फिर पिछले सीखे हुए को नए अधिगम से अलग करती है। तो सीखने की प्रक्रिया अभिप्रेरणा यानी शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से आधारित है, तो किस पर आधारित है? शिक्षण के समाजशास्त्रीय सिद्धांतों पर नहीं है, शिक्षण पद्धति के सिद्धांतों पर, विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर, या फिर शारीरिक शिक्षा कार्यक्रमों के सिद्धांत पर। तो खेल पद्धति मूल रूप से आधारित है विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। एक बच्चा अतीत की समान परिस्थिति में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है, यह किससे संबंधित है? सीखने के तत्परता नियम से, सीखने का प्रभाव नियम से, सीखने का प्रक्रिया अभिवृत्ति नियम से, या फिर सीखने का सदृशता नियम से। तो यह जो है सीखने का प्रभाव नियम से संबंधित है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में माता-पिता को क्या भूमिका निभानी चाहिए? नकारात्मक, अग्रोन्मुखी, सहानुभूतिपूर्ण या फिर तटस्थ। तो बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में माता-पिता को अग्रोन्मुखी भूमिका निभानी चाहिए, इसलिए बी आंसर सही हो जाएगा। बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? ऑप्शन है ऑडिटोरियम में, विद्यालय एवं कक्षा में, गृह में, गृह मतलब घर, घर में, खेल में, सॉरी खेल के मैदान में। तो बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से विद्यालय एवं कक्षा में परिभाषित किया जा सकता है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। किसको अनुप्रेरित शिक्षण के एक संकेत के रूप में विवेचित किया जाता है? विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना, कक्षा में अधिकतम उपस्थिति, शिक्षक द्वारा दिया गया उपचारात्मक कार्य, या फिर कक्षा में पूर्ण नीरवता। तो विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना अनुप्रेरित शिक्षण के एक संकेत के रूप में विवेचित किया जाता है, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रेरण एक दिशीय रूप से सोचने में सीखने वालों को प्रस्तुत करता है, नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रुचि का सृजन करता है, पुराने अधिगम से नए अधिगम को विभेदित करता है, सीखने वालों की स्मृति को तेज बनाता है। तो अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रेरण का जो है अभिप्रेरण वह नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रुचि सृजन करता है, इसलिए ऑप्शन बी सही हो जाएगा। एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए, इसका अर्थ है विद्यार्थियों के बीच उनकी प्रसिद्धि होनी चाहिए, उनके पास पर्याप्त धन संपदा होनी चाहिए ताकि उसे शिक्षण देने की जरूरत ना पड़े, ऐसा नहीं है। उनका आधिकारिक के उच्च स्तर होना चाहिए, नहीं है। उनका अपने विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए, यही आपका सही हो जाएगा आंसर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अधिगम से संबंधित किसी विद्यार्थी की समस्याओं का सबसे अच्छा उपहार है। ग्रंथालय में निरीक्षित अध्ययन, निदानात्मक शिक्षण, कठोर परिश्रम का सुझाव या फिर निजी शिक्षण का सुझाव। तो अधिगम से संबंधित किसी विद्यार्थी की समस्याओं का सबसे अच्छा उपचार जो है वह निदाता, निदानात्मक शिक्षण है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। एक शिक्षक विद्यार्थी को अनुप्रेरित कर सकता है, उदाहरण देकर, पुरस्कार देकर, कक्षा में भाषण देकर, सही मार्गदर्शन कराकर। तो एक शिक्षक विद्यार्थी को पुरस्कार देकर अनुप्रेरित कर सकता है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। आपके विचार में शिक्षण क्या है? एक कला है, एक कौशल है, एक तपस्या है या फिर एक क्रिया मात्र है। तो आपके विचार में शिक्षण एक कौशल है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। विद्यार्थियों में श्रम की स्फूर्ति का विकास करने के लिए विद्यार्थियों को श्रम करने वाले लोगों का उदाहरण देना पड़ेगा। शिक्षक अपने ही श्रम में प्रवृत्ति दिखाएगा। शिक्षक श्रम के महत्व पर व्याख्यान करेगा या फिर समय-समय पर विद्यार्थियों को श्रम करने का अवसर देना पड़ेगा। तो विद्यार्थियों में श्रम की स्फूर्ति का विकास करने के लिए समय-समय पर विद्यार्थियों को श्रम करने का अवसर देना पड़ेगा। यही आंसर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट, तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में हम इससे आगे के पार्ट पर चर्चा करेंगे। तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए कि हमारे वीडियो डालते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।